Find the zeros of the quadratic polynomial x square plus seven x plus ten and verify the relationship between the zeros and the coefficients. इस पॉलिनोमियल के ज़ीरोज़ बताने हैं और उसके बाद ज़ीरोज़ और कोफिशिएंट्स में रिलेशन को एस्टेब्लिश करना है। ज़ीरोज़ फाइंड आउट करने के लिए हम x square plus seven x plus ten को ज़ीरो कर देंगे और x के लिए सॉल्व करेंगे। सॉल्व करने का मतलब है इसकी मिडिल टर्म स्प्लिट करेंगे और इसके दो ज़ीरोज़ फाइंड आउट करेंगे। मिडिल टर्म स्प्लिट के लिए अगर हम इसे इस पॉलिनोमियल से कंपेयर करें, इस पॉलिनोमियल से कंपेयर करने पर a आता है वन, b है सेवन और c है टेन। फैक्टराइज करने के लिए हम सबसे पहले a times c निकालेंगे, तो one times ten is equals to ten. अगर आप मिडिल टर्म स्प्लिट को रिवाइज करना चाहते हैं या फिर से समझना चाहते हैं तो वीडियोस का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप वहां से समझ सकते हैं। अब यहाँ पर जब a और c का प्रोडक्ट पॉजिटिव आता है तो हमें टेन के दो ऐसे फैक्टर्स चाहिए होते हैं जिनका सम बी आए, जिनका सम बी आए यानी सेवन आए। अब ऐसे फैक्टर्स इसके टू एंड फाइव हैं। टू टाइम्स फाइव टेन होता है और सम सेवन होगा और दोनों को साइन वही मिलेगा जो बी का साइन होगा, और बी का साइन है पॉजिटिव तो दोनों पॉजिटिव होंगे और इनके साथ x लग जाएगा। और आप देख भी सकते हैं two x plus five x seven x होता है। तो अब हम सेवन एक्स को स्प्लिट कर देंगे तो इस तरह से मिडिल टर्म स्प्लिट हो जाएगी। शुरू की दो टर्म से हम x कॉमन ले सकते हैं, इन दोनों टर्म से हम फाइव कॉमन ले सकते हैं। x प्लस टू को इन दोनों से कॉमन ले लिया और x प्लस फाइव आ गया। अब अगर a टाइम्स बी ज़ीरो होता है, अगर दो वेरिएबल्स का प्रोडक्ट ज़ीरो होता है तो ये तभी पॉसिबल होता है जब या तो a ज़ीरो हो या b ज़ीरो हो या दोनों ज़ीरोज हो। आप अच्छी तरह से जानते हैं कि कोई दो नॉन ज़ीरो नंबर्स का प्रोडक्ट कभी भी ज़ीरो नहीं हो सकता। इनमें से एक को ज़ीरो होना ही होगा, नहीं तो प्रोडक्ट ज़ीरो नहीं होता है, या फिर दोनों को ज़ीरो होना होगा। तो जब भी a टाइम्स बी ज़ीरो होता है तो या तो a ज़ीरो होता है या b ज़ीरो होता है या दोनों ज़ीरोज़ होते हैं। तो यहाँ पर भी क्या हो रहा है कि इसे a समझिए, इसे b समझिए, इन दो फैक्टर्स का प्रोडक्ट जो है वो ज़ीरो है। इसका मतलब या तो x प्लस टू ज़ीरो है या x प्लस फाइव ज़ीरो है या दोनों ज़ीरोज़ है। अगर x प्लस टू ज़ीरो है तो x माइनस टू है और अगर x प्लस फाइव ज़ीरो है तो x माइनस फाइव है। अगर हम x की ये वैल्यू माइनस टू इस पॉलिनोमियल में रख के देखेंगे तो हमें पता चलेगा ज़ीरो आ गया। इसी तरह से माइनस फाइव भी रख के देखेंगे तो ज़ीरो आ जाएगा। इसलिए minus two and minus five को हम ज़ीरोस ऑफ द पॉलिनोमियल कहते हैं। तो इस तरह से minus two and minus five zeros of the polynomial हैं।
तो minus two minus five are zeros of the polynomial. और ये हमारा फर्स्ट पार्ट था। अब हम इन्हें नेम कर देते हैं alpha as minus two and beta as minus five. अब हम सेकंड पार्ट पर आते हैं जहां हमें वेरीफाई करना है जीरोस एंड कोफिशिएंट्स के बीच का रिलेशन। सम ऑफ जीरोस देखते हैं, alpha plus beta minus two plus minus five minus seven. अब ये माइनस सेवन है और हम इसे लिख सकते हैं minus seven divided by one, और हम देख सकते हैं कि ये बन चुका है माइनस बी बाय ए, और इसे यूं भी लिख सकते हैं minus coefficient of x divided by coefficient of x square. तो इस तरह से हम देख पा रहे हैं कि alpha plus beta minus b by a के इक्वल आ चुका है और minus coefficient of x divided by coefficient of x square के इक्वल आ गया है। तो इस तरह से वेरीफाई हो गया है। अब प्रोडक्ट ऑफ जीरोस देखते हैं, ये टेन है और इसे हम टेन डिवाइडेड बाय वन लिख सकते हैं। अब हम देख पा रहे हैं सी बाई ए भी टेन है और इसका मतलब ये हो गया कि ये constant term divided by coefficient of x square के इक्वल है। इस तरह से ये रिलेशन वेरीफाई हो गया है।